नमस्कार आप देखरें रिपब्लिक भारत आपके साथ मैं हूँ श्वेता दुर्पाथी दुपहर के बारा बज़ रहे हैं सलोनी और पुनीता भीज बुल्टिन में मेरे साथ मौज़ूद है और सबसे पहले आपको बताते है आसमानी आफ़त के बाद पहाडू का हाल क्या है हिमाचल में ब्यास नदी का जलिस्ता लगातार बढ़े हुए है बूसखलन की खबरे निकल कर सामने आ रहे है जो घर है वो किस तरह से जो बढ़े हुए जलिस्तार है नदियों के उनकी जद में आ रहे है यह अलग-अलग पांच तस्वीरे हम आपको दिखा रहे है चाहे फिर शिमला हो, मंडी हो, कुल्लू हो बादल फटने से चारो तरफ सिर्फ और सिर्फ तबाही की तस्वीरे नजर आती है अंदाजा आप लगाईए मंडी में जो तस्वीरे इस वक्तम आपको दिखा रहे है चुकि बांद भी यहाँ पर तूटे हैं जिससे जो जल का प्रभा है वो बहुत तेजी के साथ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और ये पांच तस्वीरे डराती है और पांच तस्वीरे चिंता भी बढ़ाती है कि अंदाजा लगाईए ये जो जो लोग होंगे इनके आसपास यहाँ पर जो लोग रहते होंगे तो कि हमें आपको दिखा रहे हैं जो मलबा है वो गिन सड़कों पर आ चुका है कुल्लू के तस्वीरे में मापको दिखा रहे हैं और इसलिए चिंता ये बढ़ती है कि आखिर ये जो आसमानी आफ़त है इसके बाद के जो हालात होते हों उनको कैसे कंट्रोल किया जाए तो पांच तस्वीरे आप देख रहे हैं जो बता रही है कि कैसे तबाही भारी बारश के वज़े से देखी जा रही है वहीं भारी बारश से हिमाचल प्रदेश में हाहा कार मचा हुआ है आप तस्वीरे देख रहे हैं कैसे जो इस पर खतरनाज पर पर पौज गया है कुलू, शिम्ला, मंडी सब जगह सैलाब नज़र आ रहा है शिम्ला में नदी किनारे सिर्शिव मंडिर जो था वो जल्मंग्न हो गया है हिमाचल की में हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं यहाँ पर बांद तूटने से कैसे हालात हैं आप अलग-अलग जगहों पर देख पा रहे हैं और सिती बत से बत्तर हो रही है बारश के बाद तबाही की तस्वीरे अलग-अलग जगहों से हिमाचल की बात करें उत्राखन की बात करें वाइनाच से भी कल भूस्खलन की तस्वीरे सामने आई कि अभी भी वहाँ पर एस्टू और तो यही हालात लगातार यहां चिंता जनक बने हुए वहीं आपको बताए हिमाचल प्रदेश की मुख्यमंत्री ने सेना से मदद मांगी हालात जैसे खराब हो रहें तबाही जिस तरह से देखी जा रही है वहीं पचास लोग लापता बताए जा रहे हैं इसको लेकर सेना से हिमाचल प्रदेश ने जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने मदद मांगी है अगले 36 गंटे भी भारी बारिश की पूरी-पूरी संभावना है तो सुख्यमंत्री जो वहां की मुख्यमंत्री है उन्होंने अब मदद मांगी है सेना से अब तक दो शब बरामद हुए अगले 36 गंटे भी भारी रहने वाले हिमाचल के लिए यह अग्टियात के तोड़ पर पहले सेही सेना की मदद की मांग सुख्यू ने की है हमाचल प्रदेश की मुख्यमंत्री है कि किस तरह से महाँ हालात लगातार चिंता जिनक बढ़े हुए और सिती को काबू में करना बहुत जरूरी ऐसे में सेना की मदद की मांग उनकी तरफ से की जई कल सुभा से परदेश में अत्यदिक बारिश हो रही थी और आज सुभा चार चालिस के करीब क्लोड बस्ट हुए मंडी जिला में क्लोड बस्ट हुआ चार चालिस सुभा के वक्त हमारा रामपूर शेत्र में एक जगा है जहां क्लोड बस्ट हुआ जिसके कान नदी के किनारे जो लोग रह रहे थे उसके का उससे काफी शती परदेश को हुई अभी तक सुचना के मताविक पचास लोग मिसिंग है और दो लोगों की डेड वोडी को रिकवर कर लिया गया है निश्चित रूप से NDRF की टीम, SDRF की टीम और हमारे डिप्टी कमिशनर्स हमारे SDM सब घंडा स्तल पर है, पुलीस विवाग घंडा स्तल पर है सुबा से हमारे रेवनियो मिनिस्टर तक्रीमन साथ बज़े से लगातार मेरे संपर्क में है तो हिमाचर प्रदेश में देखे किस तरीके से बारिश आफ़त बनकर बरसी है बाद उत्राखन की कर लेते हैं, यहाँ पर भी जल प्रलेल ने अपनी चपेज में हर और हर किसी को ले लिया है चारों और तबाही की तस्वीर निकल कर सामने आ रही है खास करके अगर किदारनात की बात करें तो यहाँ पर किदारनात मार्कपाद बादल फटने की वज़े से भारी नुकसान हुआ है और फसे हुए लोगों का रेस्क्यू लगतार जारी है कोशिश ये की जा रही है कि जो लोग फसे हैं उन्हें सुरक्षित जगे पर पहुँचाया जाए तो बरसाती बारिश ने लोगों के लिए किस तरके से आफ़त बनाई हुई है उत्त्रा खर्मे के दारनात में रिपोर्ट के जरिया आपको दिखाते है कहीं पुल बे गए, कहीं रोड धस गए, कहीं मकान बे गए, तो कहीं लोग फस गए देव भूमी में आसमानी आफ़त ने ऐसा कहर बर पाया है कि चारो ओर तबाही की तस्वीरे साफ दिख रही है केदार पैदल मार्क पर बादल फटने से हाहाकार मचा हुआ है अलग-अलग जगहों पर नौ लोगों की जान चली गई है और कई लोग अभी लापता बताए जा रहे है कल देर शाम शुरू हुई बारिश ने पहाडों में तबाही मचा दी रुद्ध प्रया के लिंचोली और टीरी के नौतार तोक में जहां बादल फटने से भारी नुपसान हुआ है तो वहीं कैदार घाटी में हाई-अलर्ट जारी कर दिया गया है ये तस्वीरे टीरी के घंसाली की हैं बादल फटने के बाद यहां एक ही परिवार के तीम लोग भै गई थे जिसमें से दो लोगों की मौत हो गई जबकि एक गायल को अस्पताल में भरती कराय गया है हर द्वार में भी आसमानी आफत ने लोगों की जान ले ली मकान के मलबे में 11 लोग फस गए जिसके बाद बचाव टीमों ने अभियान चला कर लोगों को बाहर निकाला लेकिन तब तक दो बच्चों की जान जा चुकी थी बागी घायल 9 लोगों को अस्पताल में भरती कराय गया ये तस्वीरे भी हरिदवार की ही है जहां सैलाब बना बारिश का पानी नदी के नारे खडे एक बड़े ट्रक को बहा ले गया पानी का बहाव इतना तेज था कि ट्रक धीरे धीरे नदी में समाता चला गया पहाडों पर ऐसी तबाही की तस्वीरे देखकर हर कोई डरा हुआ है और उपर से मौसब विभाग की चेतावनी ने लोगों की टेंचन और बढ़ा दी है मौसब विभाग ने आज भी राजे के सभी जिलों में भारी बारेश का अलर्ट जारी किया है नैनीता, उधम सिंगनकर और चमभावत जिले के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है जबकि देरादून, टिहरी, पौडी और हरिद्वार के लिए मौसम विभाग ने औरेंज अलर्ट जारी किया है एक तरफ पूरी देव भूबी जल प्रले की चपेट में है तो वहीं SDRF, NDRF और राहत बचाव की टी में लोगों को बचाने में जुठी है देरादून से अधिकारियों को आक्टिव रहने के निर्देश दिये गए है और खुद CM पुशकर सिंगधामी पूरे हालात पर नजर बनाए हुए है Bureau Report, Republic, भारत देखिए थी तस्वीर भी हम आपको हिमाचल परदीश के दिखा रहे हैं यह देखिए यह तस्वीर इस हफुदना यह आप उत्रखांड की देख सांट अपना सवकत लगए यह जितने भी घर है यहां पर जितने लोग रह रहे होंगे उनकी सांसे कैसे अटकी होंगे हाला कि उनकी लिए कुछ नया नहीं है लेकिन इस बार जो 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 बढ़ा हुआ है वो चिंतक का सबब जरू है क्योंकि जिस तरह से आप नदी देख रहे हैं और इसके अंगल बगल जितने भी इलाके वो रियाईशी है यह पुल भी है हाला कि पुल के कितरे करीब तक भी पानी पहुंच पहुंच रहा है इसी का डर है क्योंकि देखिए समझे हर एक ब्रिज के पास जो खत्रे का निशान होता है वो होता है खत्रे की निशान से उपर इन नदिया बह रही है और यही एक तरह से कहें